फाइनली हमें विन मिल चुकी है जहाँ पर अंगत बिस्ट अपनी फाइट को डॉमिनेट करके फर्स राउन में फिनिश कर देता है और इसी विन के साथ अंगत बिस्ट कॉलिफाइ करके है सेमी फाइनल राउंड के लिए अंगत बिस्ट जहाँ पर वो स्टार्टिंग आफ दा फाइट से ही काफी अमेसिंग दिखा उसने जॉनल मैंसर को स्ट्राइकिंग में बीट किया उसे केट साइट पुछ करके उसे टेक डाउन किया और एंड में अपने ब्रूटल ग्राउंड और पांट बंचिस से अंगत बिस्ट इस फाइट को विन कर लेता है बाई ठीक हो यह पूरे इंडिया के लिए बहुत ही इंपॉर्टन विन है आई मीन हम डेस्पिरेट थे एक विन के लिए और फाइनली हमें एक विन मिल चुकी है जहाँ पर मैं ये देखकर सर्प्राइज हूँ कि अंगत बिस्ट साम रहकर अपना टाइम लिया अपनी पुजीशन को इंप्रूव किया और एंड में जब जॉन के उपर उसे साइड कंट्रोल मिला तब ही जाकर हम देख सकते थे कि अंगत बिस्ट पूरी अपनी पावर से ग्राउंड एंड बाउंड पंचिस को थ्रो कर रहा था और फाइ इंगल से देखने पर यही लगता है कि पास्टली कनेक्ट हुई थी बड़ ये हेड किक थ्रो करने के बाद जैसी ही जॉन इलमेंजा ने सोचा कि वो अंगत बिस्ट को पुछ करेगा तो यहाँ पर अंगत उसे रिप्लाई देता है अपने ओवर एंड राइड पंच से जो डारेक्टली कनेक्ट होता है जॉन इलमेंजा के फेस पर और हम देख सकते थे कि ये पंच लेने के बाद हलका सा जॉन थोड़ा सा स्टन हो गया है और ये मुझे लगता है कि अंगत बिस्ट को भी पता लग गया था क्योंकि वो पंच लैंड करने के बाद अंगत बिस्ट जॉनल मैंसा को पुछ करने लग पड़ता है बट इसी के साथ अंगत बिस ने बहुत ही अच्छा किया कि उसने अपने गाड को भी उपर किया हुआ था क्योंकि जॉनल मैंसा ने बैकवर्ट जाते हुए अंगत के उपर दो हेटकिक को त्रो किया बट क्यूंकि अंगत इससे बहुत अवेर था इसलिए उसने अपने गाड को उपर किया हुआ था और ये दोनों किक्स को उसने ब्लॉक कर लिया केज की साइट पुछ करने के बाद अंगत बिस ने जॉनल मैंसा के उपर दो तीन बिग राइट पंचिस को कनेक्ट किया और फिर उसके बाद काफी अच् बिख सकते थे कि उसने कपल आफ टाइं स्ट्रै किया कि वो अंगत की ऊपर ट्राइंगल चोक लगादे बट यहां पर अंगत बिस की ग्राउनद गेम काफी अच्छी थी वो बिल्कुल काम रहा और यहां पर अंगत बिस अपनी कोचिस के भी सुन रहा था जो बहुत ही नेलमेंसर, यहां से अंगत बिस्ट जॉनलमेंसर के ऊपर बिग राउंड था इसा को पंचिस थ्रों कर रहा होता है। पंचिस को थ्रो करने लग पड़ता है और इवेंचुली रिफरी को स्टेप इन करना पड़ गया और ये फाइट ओवर हो जाती है तो बहुत ही अमेजिंग विन बाई अंगत पेस्ट वो स्टार्टिंग से इंड तक पूरी फाइट में काफी अच्छा दिखा वो बहुत ही काम रहा उसने जरा भी फाइट को रश्णी किया बिल्कुल टेकनीक से उसने फाइट किया है और अब फाइनली इसी विन के चलते अंगत पेस्ट ने इंडिया की हूप्स को कायम रखा है और अंगत पेस्ट आप कॉलिफाय कर गया है सेमी फाइनल राउंड के लिए तो कैसे वो यहाँ पर विन किया है I'm pretty sure काफी लोग उमीद कर रहे है including me कि अंगत पेस्ट इस पूरी सीजन को विन कर जाए तो सेमी फाइनल फाइट के लिए all the very best अंगत पेस्ट को और तुमें ये फाइट कैसे लगी let me know in the comments और इसी के साथ इस वीडियो को end करते है अगर में वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe मिलते हैं next वीडियो में